आज हम आपको LG washing Machine ka pulseter के अंदर जो बुश होता है उसे चेंज करके दिखाएंगे। जैसे आप देख रहे हैं, एक सुम्बी से और हथौड़ी से ये बाहर निकल जाएगा आराम से, जैसे देख रहे हैं आप, क्योंकि ये घिस जाता है जिसकी वजह से प्रॉब्लम आती है। ये पल्सेटर प्रॉपर घूम नहीं पाता, लेकिन गियरबॉक्स घूमता है, ये कपड़े अच्छी तरह से नहीं धो पाता, ये घिस जाता है इसका। इसे कैप बोलते हैं। ये LG washing Machine का ही चेंज होता है, बाकी का नहीं होता है। ये देख रहे हैं आप नया वाला, लेकिन हम इसमें दूसरा ही लगाएंगे। ऊपर से थोड़ा हथौड़ी से मारेंगे, ये बिल्कुल फिट हो गया है, आप देख सकते हैं। अब इसे हम फिट करेंगे वॉशिंग मशीन के अंदर। ये लग गया है इसके अंदर, इसके ऊपर पेच लगाएंगे। इसे पेच कस से कसेंगे स्क्रू ड्राइवर से। इसे फुल टाइट करेंगे, अगर थोड़ा लूज़ हो जाएगा तो ये बाहर निकल जाएगा पानी से, पानी भरने से। इसे पूरा टाइट कर लेंगे। अब वॉशिंग मशीन का हम आपको टाइमर दिखाएंगे। ये स्पिन के ऊपर लगता है कैप, ये टूटा हुआ था। इस मशीन की हमने बॉडी चेंज करी है, वो पूरी गल ली थी बॉडी, इसलिए इसमें थोड़े बहुत पार्ट चेंज करने पड़े हैं, इसकी पूरी वायरिंग करनी पड़ी है दोबारा। ये इसका बजर है और ये वॉश टाइमर है, आप देख रहे हैं। वॉश टाइमर में चार तार होते हैं इसमें, और उधर स्पिन टाइमर लगा हुआ है। इसकी वायरिंग का डायग्राम हम आपको बाद में दिखाएंगे दूसरी वीडियो में। इसकी सारी वायरिंग कटी हुई है, इसमें दोबारा नई वायरिंग होगी। ये ड्रेन पाइप का सिलेक्टर है जिससे पानी बाहर निकलता है, ड्रेन वाला। अब इसमें हम फीता लगाएंगे क्योंकि इसका फीता भी चूहों ने काट दिया था। ये फीते का पॉइंट है जिसके अंदर को फीता जाएगा। अब इसका कवर लगा देंगे।
ये लोहे की बॉडी का है वॉशिंग मशीन। पहली बॉडी में हमने प्लास्टिक की दिखाई थी, ये लोहे की बॉडी है। इसके अंदर जो गियर बॉक्स लगता है वो भी हम आपको दिखाएँगे कि इसके अंदर कौन सा गियर बॉक्स लगता है। इसमें नई बॉडी लगाई है, इसलिए या तो कील से इसमें छोटा होल कर लें या फिर ड्रिल मशीन से इसमें छोटा होल कर लें, जिससे पेच आसानी से लग जाए। यहाँ देख सकते हैं पेच कस दिया है इसमें। ये इसका गियर बॉक्स है, जिसे साइड वाला बोलते हैं। ये एसडी का है, अच्छा होता है ये। इसे साइड वाला गियर बॉक्स भी बोलते हैं। ओल्ड मॉडल में लगता है लोहे की बॉडी में। Thank.